फरीदाबाद के सिविल अस्पतार में ओमिक्रोन के एक नए मामले की पुष्टी हुई है जिसकी बाद स्वास्ते विभाग ने सक्त रुख अपना लिया है और स्वास्ते विभाग अब ऐसे लोगों के लगातार चलान काट रहा है जो लोग अस्पतार में बिना मास्क के घूम रहे हैं पुलिस और स्वास्ते विभाग लगातार इस अभ्यान को चला रहा है और इस अभ्यान के तहट आज यानि गुरुवार को भी 20 से ज़्यादा ल करोना ओमिकरोन वाइरस दोबारा से रहा है और उसकी रोकताम के लिए जो सरकार ने तियादी कदम उठाये हैं उसमें हरा आदमी को डिस्टेंस मेंटेन करनी मास्क लगाना ज़रूरी है उसी की आदेश की पालना में पहले डाकर जैनता उजजी थे वो सीमो कैथर से ले गए कि रोकताम के लिए ताकि जनता सबस्त्रे पासरकार उन्हें जो परियास की हैं वो सफल हो सके उस कड़ी में हम जो है बगएर मास्के लोगों को चलान जो ना खातने सब्सक्तार क्या देश हो एक सर यह कितने रुपे का चालाना कितने लोगों के अभी तक कट चुके सुब प्रशासन और स्वास्ते विभाग ने सकत रुख अपना लिया है और इस कड़ी में लगातार बीना मास्क घूम रहे लोगों के चलान किये जा रहे हैं प्रथम तहलका के लिए फरीदाबाद से सुनिल चौदरी की रिपोर्ट दून के अज़कत हुआ अज़कत हैं हुआ है है इती अपनुली करओ आदम लुदार्वा हुआ है इत्व इत्अ करोड़ा एसपास देविता उपने अगए में क्या एक रहा है है